नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम है अर्पित और आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है हमारी आज की एक और नई वीडियो में। तो किसान भाइयों, आज की जो वीडियो है इसमें मैं बात करूंगा डॉलर चने की एक सर्टिफाइड वेराइटी के बारे में। जैसे कि इस बार हमारे यहाँ पर डॉलर चने की खेती करने का काफ़ी ज़्यादा माहौल था। हमारे किसान भाई मार्केट में से जो भी सफ़ेद दाने का बीज था उसको खरीद करके ला करके अपने खेत में बोने के लिए उत्सुक थे। तो इस बार हमने भी डॉलर चने की खेती तो करी है, लेकिन साथ में हमने एक ऐसे बीज की भी तलाश में थे जो कि किसी संस्थान के द्वारा निकला हो या फिर सर्टिफाइड बीज हो। तो ऐसा बीज हमें मार्केट में सिर्फ यही मिल पाया था। तो यह कौन सी वैरायटी है, साथ ही कितने दिनों की हो चुकी है और यह वैरायटी का एवरेज क्या आता है, उसके बारे में आज की यह जो वीडियो है उसमें आपको जानकारी दूंगा। तो किसान भाइयों, अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साइड में जो बेल आइकन की बटन है उसे भी ऑल पर कर लें, जिससे कि आपको हमारी खेती किसानी जुड़ी हुई सभी वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर देखने को मिल जाएगी। तो चलिए किसान भाइयों, ज़्यादा समय नहीं लेते हुए शुरू करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को। तो किसान भाइयों, जैसे कि अभी आप सामने अपनी मोबाइल स्क्रीन पर जो वैरायटी देख पा रहे हो, इस वैरायटी का नाम है पूसा तीस बाईस, जो कि डॉलर चने की जो हमारा छोटे दाने का चना आता है, जैसे रशियन या फिर काटू, इस तरह के जो चने आते हैं उसके आकार का इसका दाना आता है। और इस बार हमने जो है सर्टिफाइड वैरायटी में सिंगल यही वैरायटी हमें मिल पाई थी, तो इसलिए हमने इस वैरायटी को अपने खेत में लगाया है। तो दोस्तों, आज इस वैरायटी को लगाए हुए करीबन हमें चौबीस से पच्चीस दिन हो चुके हैं और काफ़ी बढ़िया तरीके से इस वैरायटी का हमें अंकुरण भी देखने को मिला। और सबसे बड़ा फ़ायदा तो हमें इस वैरायटी के साथ में यह मिला है कि हमारे पास डॉलर चने के नाम पर कोई सी भी ऐसी वैरायटी नहीं थी जो कि सर्टिफाइड हो, क्योंकि हमारे किसान भाई अभी जो डॉलर वगैरह लगाते हैं या फिर जो भी डॉलर चने की खेती करते हैं, उन किसान भाइयों से मैंने पूछा तो उनका कहना यही था कि हमने तो मार्केट से नॉर्मल दस से पंद्रह किलो बीज लाए थे शुरुआती सालों में, पहले उस बीज को लगाया, उसके बाद में उसी बीज से हमने धीरे धीरे बीज तैयार करके अपने खेत में यह जो बीज है उसको लगा रहे हैं। यानी जो डॉलर चना या फिर काबुली चना हमारे किसान भाई लगा रहे हैं, उनका किसी भी किसान भाई को उसके बारे में आगे की जानकारी है ना पीछे की जानकारी है। उन्होंने तो मार्केट से पंद्रह बीस किलो बीज खरीद करके लाए थे और अब उसी बीज को रेगुलर लगा लगा के अपने खेत में उसकी जो खेती कर रहे हैं। तो दोस्तों, वैसे देखा जाए तो मार्केट में डॉलर चने के नाम पर कुछ इस तरह से ही हमारे यहाँ पर अभी गेम हो रहा है। तो हमने भी जो बड़ा चना है काबुली चना, वह हमें भी किसी प्रकार से कोई सर्टिफाइड बीज नहीं मिला, एक नॉर्मल काबुली चने के नाम से मिला था तो हमने उसको भी लाया है। साथ में जो गोल्ड बहत्तर है, जिसे रशियन गोल्ड भी कहते हैं, उस वैरायटी को भी हमने लगाया है। साथ में हमारा विचार यह भी था कि कोई सी सर्टिफाइड वैरायटी भी होना चाहिए, तो सर्टिफाइड वैरायटी में सिंगल यही वैरायटी हमें मिल पाई थी, तो हमने इस वैरायटी को भी लगाने का सोचा, जो कि जिसका बीज हमें करीबन अस्सी किलो मिला था, तो हमने इसको चालीस किलो प्रति एकड़ के हिसाब से दो एकड़ में इस बीज को लगाया है। और बीज का जो अंकुरण है वह भी काफ़ी शानदार हमें देखने को मिला। आप पौधे की संख्या देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया तरीके से पौधा जो है वह ग्रोथ कर रहा है। और अब मैं आपको इस पौधे की जो ब्रांचेस है उनको दिखा देता हूँ। दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर यह जो सिंगल पौधा है, इसमें देखिए आप मेन शाखा यहाँ पर एक ब्रांच यहाँ से निकली है, दूसरी यहाँ से निकली है, तीसरी जो बड़ी वाली है वो यहाँ से निकली है और मेन शाखा यह चल रही है। तो मेन शाखा में से भी जैसे कि यहाँ से ये फुटाव हो गया है, एक फुटाव यहाँ से हो रहा है, एक फुटाव ये हो रहा है और यहाँ से साइड से, यहाँ से यानी काफ़ी बढ़िया तरीके से पौधा जो है वह बिल्ला होने के कारण काफ़ी जगह से फुटाव करके चल रहा है। तो दोस्तों पूसा तीस बाईस का जो पौधा है आज चौबीस से पच्चीस दिन की अवस्था पर कुछ इस तरह से हमारे खेत में लगा हुआ है। और अभी हमने इस प्लॉट में जो है वह सिंगल यानी कि पहला स्प्रे भी कर दिया है, जिसमें हमने थायोफेनेट मिथाइल के साथ में इमामेक्टिन का स्प्रे किया है, जो कि काफ़ी नॉर्मल तरीके से हमारी फसल में जो इल्लियाँ वगैरह थी वो भी काफ़ी आसानी से कंट्रोल हो गई है। तो दोस्तों पूसा तीस बाईस का पौधा आज चौबीस दिन की अवस्था पर कुछ इस कंडीशन पर पहुँच चुका है। अगर आपने अपने खेत में इस वेराइटी को पिछले साल लगाया था तो उसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको इस वेराइटी की परफॉर्मेंस कैसी क्या लगी, साथ ही यह जो वेराइटी है इसका आपको एवरेज क्या देखने को मिला। तो किसान भाइयों इसी के साथ में हमने जो है इस वैरायटी की कतार से कतार की जो दूरी है उसको बारह इंच रखा है। इसकी जो गहराई है उसको करीबन पाँच से छः इंच गहरा हमने बीज दर बोया भी था, पलेबा करके इसकी बुआई करी थी। काफ़ी बढ़िया इसका अंकुरण देखने को मिला। पंद्रह दिन की जब फसल थी उस समय पर हमारे यहाँ पर बारिश भी हो गई थी, इसी कारण से हमारा जो दाना ऊपर वगैरह पड़ा था वो दाना भी काफ़ी आसानी से निकल करके आ गया है। और दोस्तों बारिश होने के कारण हमारी फसल की जो रंगत है या फिर जो ग्रोथ है वह हमें थोड़ी ज़्यादा तेज देखने को मिल रही है, क्योंकि नॉर्मल हमारी फसल जो है वह लगभग बारिश हो नहीं होती है तो धीरे धीरे ग्रोथ करती है, लेकिन अभी बारिश होने के कारण हमारे खेत में नमी जो है वह थोड़ी तेज हो गई थी और पौधे को उसी नमी का फायदा मिला, जिससे कि हमारे पौधे की जो ग्रोथ है और जो कलर है वह दोनों ही शानदार देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि पौधे की ग्रोथ भी आप देखिएगा काफ़ी शानदार पौधे की ग्रोथ है और जो कलर है पत्तियों का वो भी बिल्कुल हरेपन के साथ में स्वस्थ पत्तियाँ हमारी बनी हुई है। तो दोस्तों इसी के साथ में हमें यह जो वैरायटी है इसमें उमला वगैरह की समस्या भी इक्के दुक्के पेड़ ही देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर यह जो एक पौधा है यह उमला हुआ है और इसके बाद में देखा जाए तो और दूसरे जो पौधे हैं वो बिल्कुल काफ़ी लंबे यानी कि दूर दूर चलेंगे तो ही इक्के दुक्के पौधे देखने को मिलेंगे। जैसे कि एक पौधा वहाँ पर था तो अगला पौधा ढूंढने के लिए जैसे कि अभी तक मुझे एक दूसरा पौधा देखने को नहीं मिला है, जैसे आगे वहाँ पर दिख रहा है तो दूसरा पौधा कुछ इतनी दूरी पर यानी पच्चीस से तीस फीट दूर पर हमारा दूसरा पौधा जो है वह उमला हुआ हमें देखने को मिल रहा है। यानी काफ़ी बढ़िया तरीके से उमले के प्रति भी ये हमारी यह वैरायटी हमें प्रतिरोधी देखने को मिल रही है। तो किसान भाइयों जैसे कि यह जो वैरायटी है इसका हमारा पहला साल है और अब देखते हैं अगर यह वैरायटी अच्छी परफॉर्मेंस देती है तो हमारे किसान भाइयों को कुछ इस तरह की वैरायटी को ही अपने खेत में लगाना चाहिए। जैसे कि हमने इस बार काबुली चने की भी जो कुछ वैरायटियाँ थी, जैसे कि आर बी जी की दो सौ एक आती है और दूसरी जो वैरायटियाँ आती है जो काबुली चने या फिर सफ़ेद चने की आती है, उनको भी हमने खोजने की कोशिश करी थी, लेकिन वो वैरायटियाँ हमें नहीं मिल पाई थी। सिंगल यही वैरायटी मिली थी मार्केट में, इसलिए हमने इस बार इस वैरायटी को लगाया है। और अगर हमें अगली बार वो वैरायटियाँ मिलती है तो अगली बार हम उन वैरायटियों को लगा करके भी आपको बताएंगे। और अगर हमारे किसी किसान भाई ने अपने खेत में काबुली चने की कोई सी सर्टिफाइड वैरायटियाँ लगाई हो तो वो हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उनके प्लॉट पर आकर के उस वैरायटी की भी वीडियो बनाएंगे, साथ ही वो जो वैरायटियाँ हैं उनकी भी जानकारी हमारे किसान भाइयों तक पहुँचा पाएंगे। तो किसान भाइयों अगर आपने भी अपने खेत में कोई सर्टिफाइड वैरायटी लगाई हो काबुली चने या फिर डॉलर चने की, तो उसके बारे में हमें कमेंट करके बताइएगा। तो किसान भाइयों हमारी जो आज की वीडियो है उसको बनाने का मकसद भी यही था कि हमने जो इस बार डॉलर चने की सर्टिफाइड वैरायटी लगाई है ये चौबीस से पच्चीस दिन की अवस्था पर क्या कंडीशन पर पहुंची हुई है। बाकी समय समय से मैं आपको इस वैरायटी के बारे में पूरी जानकारी अवेलेबल कराता रहूँगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हमारी खेती किसानी जुड़ी हुई सभी वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर देखने को मिल जाएगी। तो किसान भाइयों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कल शाम ठीक सात बजे। तब तक के लिए जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान, भारत माता की जय।